हाय, Pallavi's Lifestyle में आपका स्वागत है। मैं हूँ पल्लवी। आज मैं लेकर आई हूँ गेहूं की कुरडई। तो गेहूं की कुरडई आप घर में आसानी से बना सकते हैं और ये बहुत ही पौष्टिक होती है, बच्चों के लिए तो बहुत ही अच्छी होती है। तो चलिए आज मैं दिखाऊंगी इसको घर में कैसे बनाते हैं। तो ये देखिए कितने मस्त मस्त फूल रहे हैं ना हमारी कुरडई। तो देखिए ना कोई झंझट, आसानी से आप इसको घर में बना सकते हैं। तो देखिए कितनी मस्त फूल रही है हमारी कुरडई, वाओ। तो चलिए देखेंगे इसको कैसे बनाते हैं। सबसे पहले मैंने इधर लिए गेहूँ। गेहूँ को मैंने अच्छी तरह क्लीन और साफ करके लिया है। तो ये देखिए हमको इसको साफ ज़रूर करके लेना है। तो देखिए हमको इस तरह के गेहूँ लेने हैं। तो चलिए इसको मैं पानी में दो से तीन बार धो के लेती हूँ। तो ये देखिए मैंने इसको पानी में तीन से चार बार धोया है और अब हमारा पानी इस तरह से हो चुका है क्लीन। तो चलिए हमको इसे थोड़ा ज़्यादा पानी डालकर इसको भिगो के रखना है। हमको तीन से चार दिन इसको ऐसे ही पानी निकालते हुए भिगो के रखना है। तो तीन से चार दिन हो चुके हैं। तो ये देखिए मैंने ये पानी एक छन्नी में निकाल के लिया है और पानी नीचे गिरा है और गेहूँ ऊपर के साइड में है। तो ये देखिए गेहूँ को अब ऐसे दबाते ही इसके अंदर का ये जो दूध है तो देखिए वो ऐसे आता है। तो समझ लेना हमारा गेहूँ अच्छी तरह तैयार हो चुका है। तो चलिए, तो ये देखिए पानी नीचे जा चुका है। तो चलिए हम इसको दो मिनट के लिए इधर ही रखेंगे। अब चलिए इसको एक मिक्सी के भांडे में निकाल के लेंगे। तो ये देखिए मैंने इसको मिक्सी के जार में निकाल के लिया है। अब इसको हम पीसेंगे। तो पीसने से पहले हम एक कॉटन का कपड़ा नहीं तो मलमल का कपड़ा ऐसे हम बर्तन के ऊपर लगाएंगे इस तरह से और अच्छी तरह इसको गांठ लगा के लेंगे। और जो पिसा हुआ मिश्रण है गेहूं का हम इसको ऐसे इसके ऊपर डालेंगे और इसको ऐसे हाथ से नहीं तो चम्मच से ऐसे दबा के इसका जो जूस है पूरा नीचे निकल जाएगा और जो ये ऊपर बचेगा इसको हमको फेंक के देना है। तो आप इस तरह से इसको ऐसे दबा दबा के इसका जूस बना के ले सकते हैं। तो ये देखिए मैंने इधर इस तरह बना के लिया है। तो ऐसे हाथ से निचोड़ते हुए हमको इसका अच्छी तरह जूस बना के लेना है। इस तरह से मैं सभी बना के लेती हूँ। इस तरह से आप इसको निकाल के ले सकते हैं। तो चलिए इस तरह से हम इसे डाल के लेंगे। आप चाहिए तो इसके ऊपर थोड़ा ऐसे पानी डाल के भी इसको इस तरह से हाथ से दबा दबा के इनका जूस निकाल सकते हैं। तो इस तरह से आप ज़रूर बनाइए। ये देखिए बहुत ही अच्छे बनते हैं।
अगर आपको पौष्टिक खाना है तो थोड़ी सी मेहनत तो करनी ही पड़ेगी। तो ये देखिए नीचे के साइड में इस तरह से पूरा जूस निकल चुका है। तो चलिए अभी जूस को हम ऐसे ही इसमें रखने, रखेंगे ओवरनाइट के लिए। ये देखिए मैंने जो इधर था कपड़े में से भी अच्छा तरह पूरा जूस निकाल के लिया है, इसको ढक के रखेंगे एक रात के लिए। तो चलिए सुबह हो चुकी है। ये देखिए पानी ऊपर आ चुका है और नीचे के साइड में ऐसे हमारा गेहूं का आटा रहता है। तो हम ये सभी पानी ऐसे निकाल के लेंगे। तो ये देखिए नीचे के साइड में जितना है गेहूं का आटा जो हमने पीस के रखा था वो हो जाएगा। इसको ऐसे हाथ की सहायता से हमको ऐसे निकाल के लेना है। तो ये देखिए ये थोड़ा बहुत ही गाढ़ा रहता है, आपको इसको ऐसे निकाल के लेना है। तो इस तरह से इस तरह से हमको हाथ से इसको थोड़ा मसल के लेना है, एक जैसे बना के लेना है। तो ये देखिए, तो चलिए अब हम इसको नापेंगे। तो ये देखिए मैंने इस एक कटोरा हुआ था, इसलिए मैं अभी पहले इसमें डालूंगी एक कटोरा पानी और, और एक कटोरा पानी मैं इसमें डालूंगी। आपका आटा जितना है उसका दो गुना पानी हमको इसमें डाल के लेना है। तो मैं इसको कढ़ाई में पका रही हूँ। तो इसमें मैंने स्वादानुसार नमक डाल के लिया है। तो चलिए इसको उबाल आ रहा है। अब ऐसे करके हमको थोड़ा थोड़ा आटा डाल के इसको ऐसे मिक्स करके लेना है। तो देखिए जैसे मैंने दिखाया है आपको उसी तरह से आप बनाइए तो आपकी कुरडई बहुत ही अच्छी बनेगी। तो ये देखिए दो मिनट बाद हमारा आटा ऐसे हो जाता है। तो चलिए इसको एक दो मिनट दो मिनट पकाएंगे। तो इस तरह से आप इसको पकाइए। देखिए हमारा आटा कैसे बना है। अगर आप इसको थोड़ा टेस्ट करके देखिए, नमक ज़्यादा कम है तो आप आपके स्वाद अनुसार इसमें डाल के लीजिए। तो चलिए आटा हमारा इस तरह से अच्छी तरह पक चुका है। ये देखिए, और इसमें एक अलग तरह की चमक ही आ जाती है जब ये आटा पकता है तब। तो चलिए अच्छी तरह पक चुका है। ये देखिए, अगर आपको ये पकाया या नहीं देखना है तो ऐसे पानी का हाथ डाल के भी आप इसमें देख सकते हैं। आप इसको ढक के एक मिनट के लिए ऐसे पका के लीजिए। तो चलिए ये अच्छी तरह पक चुका है। ये देखिए इसको थोड़ा पकने को टाइम लगता है, तो इतना आटा पकने को दस से पंद्रह मिनट लगा है। तो ये देखिए, तो चलिए अब हम Kurdai के सांचे में इसको डाल के लेंगे और इस तरह से हम Kurdai डालेंगे। ये देखिए गर्मा गर्म Kurdai बहुत ही अच्छी बनती है। आप ज़रूर बनाइए और मेरे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। वाह, कितनी मस्त Kurdai बनी है ना। आप इस तरह से ज़रूर Kurdai बनाइए। ये देखिए मैंने ऐसे Kurdai बना के लिए। तो चलिए मैं ऐसे ही सभी Kurdai बना के लेती हूँ। तो देखिए मैंने ऐसे सभी Kurdai बना के लिए। इसको दो से तीन दिन हमको धूप में सुखा के लेना है। एक दिन के बाद इसको पलट के लेना है। तो चलिए
तीन से चार दिन के बाद ये अच्छी तरह सूख चुके हैं। ये देखिए, अब चलिए इनको हम तलेंगे। तो हमको इस तरह से इसको सुखा के लेना है। तो मैंने इधर कढ़ाई में तेल गरम करने के लिए रखा था, तो तेल गरम हो चुका है। तो इसको हम ऐसे तल के लेंगे। तो ये देखिए कितने मस्त मस्त तल चुके हैं ना, और कितनी अच्छी तरह फूल रहे हैं। तो ये देखिए इसी तरह आप एक Kurdai बनाइए, तलिए और कैसे बने मुझको ज़रूर बताइए। और हाँ, इसको पैक बंद डब्बे में ही आपको रखना है। तो देखिए इसको ज़रूर बनाइए। और हाँ, अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ जल्दी से सब्सक्राइब कीजिए, ताकि मेरी ऐसी ही नई नई रेसिपी आपको मिलती रहेगी। और बेल आइकन को ऑल दबाना मत भूलिए। और मेरी ऐसी ही नई रेसिपी मेरे चैनल पे है, आप उसको भी ज़रूर देखिए। तो ये देखिए मैंने इधर Kurdai तल के लिए, तो देखिए कैसी बनी है, अच्छी बनी है ना। तो मेरे चैनल को लास्ट तक देखने के लिए धन्यवाद। Thanks for watching. Please subscribe my channel. Thank you very much.